हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम हिस्ट्री के कुछ एनसीईआरटी से रिलेटेड क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपकी ugcnet या फिर अन्य किसी एग्जाम में भी उपयोगी साबित होंगे। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, पाषाण काल से संबंधित है ये वीडियो। आ, आदि मानव के द्वारा प्रयोग किए जाने वाले हड-, पशुओं की हड्डी से बने औजारों के प्रमाण कहाँ मिले हैं? तो ये मिले हैं हमको कश्मीर घाटी से। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। कश्मीर की घाटी में जानवरों की हड्डियों से बने औजार और हथियार के प्रमाण मिले हैं। इस काल में आदि मानव ज़्यादातर चकमक पत्थर से बने औजारों का प्रयोग किया करता था। पत-, पत्थर के बड़े टुकड़ों से हथौड़े, कुल्हाड़ियाँ और बसूली बनाए जाते थे। इन औजारों का उपयोग आदि मानव पेड़ों की टहनियाँ काटने, जानवरों को मारने, जमीन खोदने आदि में करता था। चकमक पत्थर के आविष्कार ने आग उत्पन्न करने के अतिरिक्त अन्य कार्य में आदि मानव को सुविधा दी थी। आगे है अगला क्वेश्चन, आरंभिक पुरापाषाण काल से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन बताना है, वो भी आरंभिक पुरापाषाण काल से। सबसे पहला है, इस काल में माधव, मानव जो है खाद्य संग्रह बन गया था। सत्य कथन नहीं है, तो सत्य कथन नहीं बताना है। इस युग में विरा, विदारणी का एक प्रमुख औजार था, तो ये भी सही है। इस युग के निवास स्थल जो है सोहन घाटी से मिलते हैं, ये भी सही है। इस युग में खंडक का प्रयोग शिकार के लिए किया जाता था, तो ए, ए यहाँ पर क्या है, गलत हो जाएगा, तो हमारा ऑप्शन क्या है, यही सही है, बाकी जो है यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं, तो यहाँ पर कुछ कुल्हाड़ी या हस्त कुठार जिसको हैंड एक्स कहा जाता, विदारणी यानी कि क्लीवर, खंडक यानी कि चौपर आदि हथियारों और, अ, तथा औजारों का उपयोग होता था। इस युग के निवास स्थल जो है सोहन घाटी से मिले हैं, जो वर्तमान में पाकिस्तान प्रांत में स्थित है, लेकिन अनेक स्थल जो हैं कश्मीर और थार मरुस्थल के क्षेत्र में भी मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय पुरापाषाण युग को तीन अवस्थाओं में बांटा जा सकता है और किसमें से इसमें शामिल नहीं है। तो निम्न पुराकाश ये सारे के सारे हैं, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, इजी क्वेश्चन था। आगे देखते हैं, ये सब जो, अ, डिवाइड किए हैं हमने युग, ये औजारों और जल, जलवायु परिवर्तन के आधार पर हमने इसको डिवाइड किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुरापाषाण युग के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं कथन है। अधिकांश आरंभिक पुरापाषाण युग जो है हिम युग से गुजरा है। आरंभिक पुरापाषाण के स्थल जो है पाकिस्तान में पाए जाते थे। आरंभिक पुरापाषाण के औजार बिहार के चिरांद में पाए गए हैं। हस्त कुठार द्वितीय हिमालयी अंतर हिमावर्तन के समय में जमाव में मिलते हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल बिहार में ये जो है यहाँ पर सही नहीं है, बाकी जो है सारे ऑप्शन सही हैं। तो पुरा पाषाण के युग में कथन हमारा सी गलत है, क्योंकि आरंभिक जो पुरा पाषाण के औजार जो है चिरांद में नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश के बेलन घाटी यानी कि मिर्जापुर से प्राप्त हुए हैं। चिरांद से क्या मिला है? नवपाषाण के काल के मिले हैं। तो जो भी नवपाषाण काल है, पुरा पाषाण काल है, इनके जो स्थल हैं मैप के अकॉर्डिंग अगर हम पढ़ते हैं कि पुरा पाषाण काल के कौन-कौन से स्थल हैं, अगर हमने उसको एक बार मैप में देख लिया तो हमारे इस तरह के क्वेश्चन जो है बिल्कुल से क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। तो इन जो बिल्कुल प्राचीन है उसको हमको हम क्या करना है, बिल्कुल मैप के थ्रू पढ़ना है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो मध्य पाषाण युग, मध्य पुरा पाषाण युग के संबंध में विचार करना है। इस युग में उद्योग मुख्यतः पत्थर की पपड़ी से बनी हुई पत्थरों वस्तुओं का था। फलक, बेदनी, छेदनी, खुरचने पपड़ी से बने औजार थे। इस युग में सूक्ष्म औजारों का प्रयोग होता था। सूक्ष्म का बिल्कुल होता था, तो तीसरा तो बिल्कुल सही है। बाकी देखते हैं, बाकी जो है आ, ये जो है अब यहाँ पर जो है पाषाण काल जो है, पाषाण काल इसको तीन भागों में डिवाइड किया है। एक तो निम्न पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और उच्च पाषाण काल। तो लेकिन ये जो पहला वाला है उसी में डिवाइड कर रखे हैं बहुत सारे, तो इस हिसाब से हमारा जो हो जाएगा मध्य पूरा पाषाण काल युग, यानी कि वो पहले वाले में ही पूछ रहा है, वो बीच वाले दूसरे वाले में नहीं पूछ रहा है। तो इस हिसाब से हमारा जो है पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। और जो सूक्ष्म पाषाण काल है ये मध्य पाषाण काल की ही विशेषता है, लेकिन मध्य पाषाण काल ना कि मध्य पुरा पाषाण काल की। तो हमारा ऑप्शन क्या है, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं व्याख्या मध्य पुरा पाषाण। तो हमें बिल्कुल शब्दों को देखना है, जैसे मध्य हो गया और पुरा मतलब पुराना वाला जो है उसी का ही जो है सेकंड वाला पार्ट है। मैं उद्योग मुख्यतः पत्थर की पपड़ी से बनी वस्तुओं का ही था। ये पपड़ी संपूर्ण भारत में पाई जाती थी और इसमें क्षेत्रीय अंतर भी पाया जाता था। इस युग में मुख्य औजारों में पपड़ियों से बने विविध प्रकार के फलक, बेदनी और छेदनी, खुरचने आदि सम्मिलित हैं। तो बिल्कुल हमें याद रखना है। अब जैसे यहाँ पर कथन सत्य है क्योंकि असत्य है, क्योंकि माइक्रोलिथिक औजार जो है मध्य पाषाण युग से संबंधित है और यहाँ पर पूछा क्या गया है, मध्य पुरा पाषाण काल। तो जैसा कि मैंने बताया पाषाण काल के तीन भागों में डिवाइड किया है, एक तो निम्न पाषाण, एक मध्य पाषाण और एक उच्च पाषाण। अब ये जो निम्न वाले हैं, निम्न वाले को भी तीन भागों में डिवाइड किया है। और दूसरा इसका जो है वो है मध्य पूरा पाषाण। तो इस हिसाब से हमारा एक और दो यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं, किसी को डिटेल में देखना है तो हिस्ट्री वाले ऑप्शन में आप जाएंगे जो ugcnet के उसमें बना है। तो पहला यूनिट, यूनिट वन, यूनिट वन में ये वाला टॉपिक बहुत डिटेल में दिया है, बाकायदा मैप के थ्रू समझाया गया है कौन सी चीज़ें कहाँ पर हैं। आगे देखते हैं, मध्य पुरा पाषाण काल में इस उद्योग, उस उद्योग को क्या कहते हैं जिसमें पत्थर के गोलों से वस्तुओं का निर्माण किया जाता था। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हमको शब्दावली देखनी है। मध्य पुरा पाषाण काल यानी कि वो जो पहली अवस्था थी उसी का वो दूसरे वाले पार्ट को ए, क्या है पूछ रहा है। दूसरे वाले पार्ट यानी कि मध्य पुरा पाषाण काल के बारे में पूछ रहा है। तो यहाँ पर सही हो जाएगा बटिकश्म उद्योग। कौन सा? बटिकश्म उद्योग। ugcnet इसी तरह के क्वेश्चन जो है आपसे पूछता है, तो बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों की हमें प्रैक्टिस करनी है। बाकी थ्योरी जो है वो सभी ने पढ़ी है, लगभग लगभग सभी ने पढ़ी है। तो यहाँ पर देखते हैं, अगर किसी ने थ्योरी नहीं पढ़ी है तो यूनिट टेन और यूनिट वन पूरी की पूरी जो है प्लेलिस्ट में इसी के नाम से है, तो आप उसको देख सकते हैं। और यूनिट टू भी लगभग लगभग दी गई है, तो आप उसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये सबसे टफ है। यूनिट वन टफ है, यूनिट टेन टफ है, इसलिए इसको मैंने सबसे पहले किया है। बाकी के टॉपिक तो आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, किसी भी यूट्यूब चैनल से भी पढ़ सकते हैं। आगे देखते हैं, मध्यपुरा पाषाण काल से पत्थर के गोले से वस्तुओं के निर्माण की कला विकसित थी, जिसे सरल बटिकश्म उद्योग के रूप में जाना जाता है। इस काल में, इस काल के स्तर उसी स्थान पर मिले हैं जहां आरंभिक आरंभिक पुरा पाषाण काल स्तर पाए गए। इस युग की शिल्प जो है सामग्री नर्मदा नदी के किनारे स्थित कई स्थानों पर है तथा तुंगभद्रा नदी के दक्षिणवर्ती अनेक स्थानों पर पाई गई हैं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, आधुनिक रूप में मानव यानी कि होमोसेपियन का प्रादुर्भाव हुआ था, तो ये हो जाएगा हमारा उत्तर पुरा पाषाण काल में, उत्तर पुरा पाषाण काल में, उत्तर पुरा पाषाण काल में। तो ये पूरा जो है, पूरा शब्द को हमको देखना है कि कहीं पूरा शब्द तो नहीं लगा है। अगर पूरा शब्द लगा है तो समझ लीजिए जो पहला हमने डिवाइड किया था पाषाण काल का, आ, उसी का जो है भाग हो सकता है। तो यहाँ पर जो है उत्तर पुरा पाषाण काल यानी तीसरे की बात हो रही है, तो तीसरे में ही आधुनिक मानव का आधुनिक प्रारूप में मानव होमोसेपियन का प्रादुर्भाव होता नजर आता है। आधुनिक प्रारूप में मानव का प्रादुर्भाव जो है उत्तर पुरापाषाण काल में हुआ। आधुनिक मानव को होमोसेपियन के नाम से जाना जाता है। इस युग में मानव के उपयोग हेतु गुफाओं का साक्ष्य जो है भीमबेटका से मिलता है। इस युग में फलक और तक्षणियों, ब्लेड और ब्यूरिन के उपयोग के साक्ष्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, बिहार, उत्तर प्रदेश आदि क्षेत्रों में मिलते हैं। तो कौन कौन से? उत्तर पुरा पाषाण काल के साक्ष्य हमको आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, बिहार, उत्तर प्रदेश क्षेत्रों में मिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य पुरा पाषाण काल से संबंधित कथनों पर विचार करना है। पहला कथन कह रहा है यह पूरा पाषाण काल और नव पाषाण काल के बीच का संक्रमण काल है। कौन सा? मध्य पाषाण। मतलब हमने जो पाषाण काल को डिवाइड किया है ये पूरे तीनों भाग को, तीनों भाग का दूसरा भाग के बारे में यहाँ पर पूछ रहा है। तो ये पूरा पाषाण काल और नवपाषाण काल के बीच का संक्रमण काल है, तो बिल्कुल सही है। इस युग में के लोग जो है शिकार करते थे, मछली पकड़ते थे और खाद्य वस्तुएं एकत्रित करके पेट भरते थे। बिल्कुल सही है। इस युग में लोग पशुपालक बिल्कुल नहीं बने थे, पशुपालक नहीं थे, बल्कि यहाँ पर शुरुआत हुई थी। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा। पहला दूसरा क्या है, सही हुआ था। तो बहुत हमें बारीकी से जो ऑप्शन है उसको पढ़ना है और क्वेश्चन को पढ़ना है कि क्या पूछ रहा है। आगे है यहाँ पर व्याख्या, मध्य पुरा पाषाण युग के कथन एक दो सही है। प्रस्तर युगीन संस्कृति में 9000 ईसा पूर्व में एक मध्यवर्ती अवस्था का प्रादुर्भाव हुआ था जो मध्य मध्य पाषाण युग के रूप में जाना जाता है। यह पूरा पाषाण युग और नवपाषाण युग के बीच जो है संक्रमण काल था। इस युग के लोग शिकार करके, मछली पकड़कर और खाद्य वस्तुओं को संग्रह करके अपना भोजन जो है तैयार करते थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग में से सम्मिलित नहीं है, सुमिलित नहीं है। तो मिर्जापुर उत्तर प्रदेश है, डिडवाना राजस्थान वाला है, तो मध्य प्रदेश तो हो ही नहीं सकता। तो ये क्या है, राजस्थान है।
भीर, वीरभान जो है पश्चिम बंगाल, ये बिल्कुल सही है। तिन्नेवेली, तिन्नेवेली जो है तमिलनाडु, तो ये भी सही है। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, ये सुमिलित नहीं है। बाकी हम देख लेते हैं व्याख्या क्या क्या कह रहा है, तो वही कह रहा है कि राजस्थान में क्या है, स्थित है, जहाँ से आरंभिक पुरापाषाण काल के औजार मिले हुए हैं। तो मैंने बताया कि इन सब चैप्टरों को पाषाण काल से लेके जो भी हमारी सिंधु घाटी सभ्यता है, यहाँ तक के जितने भी टॉपिक हैं उन सब में मैप देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैप से ही क्या है ज़्यादातर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अगर मैप में आपने मैप की प्रैक्टिस की है तो बिल्कुल जो है आसानी से आप ऐसे सवाल जो है बिल्कुल सही कर ले जाएंगे, और ऐसे सवाल ही ugcnet अक्सर पूछता रहता है। आप आपके एक से दो या दो से तीन क्वेश्चन जो है आपके यूं ही सही हो जाएंगे। अगर नहीं पूछेगा तब भी आपको नॉलेज होगी कि कौन सा जो है स्थल कौन से प्रदेश में है। आगे देखते हैं, मनुष्य द्वारा खोजी गई प्रथम धातु तांबा थी। इनमें किसके मिश्रण से कांस्य का निर्माण हुआ करता था? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किससे निर्माण हुआ करता था? तो यहाँ पर देख लेते हैं, टिन, टिन जो है उसको मिलाया जाता था तांबा में। आगे देखते हैं व्याख्या, मनुष्य द्वारा खोजी गई प्रथम धातु तांबा थी। ताम, तांबा और टिन, तांबा और टिन के मिश्रण को ही कांसा कहते थे। तो यहाँ पर तांबा प्लस टिन इक्वल टू क्या हो जाएगा, कांसा। मतलब तांबा, तांबा और टिन को मिला दो तो वही कांसा बन जाता है। तो यहीं पर ये जो पूछा गया है क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ये जो एग्जाम में पूछा जा चुका है। आगे देखते हैं पूरा पाषाण और मध्य पाषाण काल की कलाकृतियों से संबंधित कौन सा कथन सत्य नहीं है। इस काल में पर्चिंग पक्षी आरंभिक चित्रों में नहीं पाए जाते थे। पर्चिंग अनाज पर जीने वाला प्रमुख पक्षी था। भीमबेटका जो है चित्रकला की आदिम प्रस्तुति को उद्घाटित करता है। और भीमबेटका बर्तन उत्तर प्रदेश में नहीं है भाई, मध्य प्रदेश में है, तो ये वाला गलत हो जाएगा हमारा ऑप्शन, यही क्या है सही है, क्योंकि यहाँ पर असत्य सत्य कथन नहीं है ये पूछा है। बाकी व्याख्या देख लेते हैं। यहाँ पर एक नया जो है फैक्ट पर्चिंग पक्षी के बारे में पता चला है, पर्चिंग पक्षी। तो पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल की कलाकृतियों के संबंध में कथन डी सत्य नहीं है। क्यों? पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल की कलाकृतियों में भीमबेटका के शैलाश्रय से प्राप्त हुई है। तो भीमबेटका भी एग्जाम में पता नहीं हर साल मुझे लगता है हर साल भीमबेटका से तो क्वेश्चन आया ही आया है, तो बिल्कुल मान के चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
यह स्थल वर्तमान उत्तर प्रदेश में नहीं है बल्कि मध्य प्रदेश में है, जैसा कि मैंने पहले बताया था। यह विंध्या पर्वत के दक्षिण में स्थित है। यहाँ पर 500 से अधिक चित्रित गुफाएं पाई गई हैं। मान लीजिए ये क्या है, भीमबेटका है। ये क्या है, भीम बेटका है, गुफा है। भीमबेटका गुफा है जो कि कहाँ पर है, एमपी में है। अब इसकी, इसके अंदर जाते हैं तो यहाँ पर क्या है, इसकी दीवारों पर क्या है, चित्र पाए गए हैं 500 से भी अधिक। इन गुफाओं के चित्र जो है पूरा पाषाण काल से लेके मध्य पाषाण तक के हैं, मतलब पूरा पाषाण काल से लेके मध्य पाषाण काल, मतलब पूरा पाषाण काल के तीनों काल के चित्र यहाँ पे मिल जाते हैं। मतलब ये तीन जो एज थे पूरा पाषाण काल के, उस समय के लोग यहाँ पर रहे होंगे, उन्होंने चित्र यहाँ पर बनाए होंगे। साथ ही जब ये तीन फेज इसमें हमने डिवाइड किए थे अध्ययन की दृष्टि से, उसके अलावा ये जो मध्य पाषाण काल है इसके लोग भी भीमबेटका में आए होंगे, रहे होंगे, और यहाँ पर हमको जो है पेंटिंग वगैरह जो है देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे जो हैं पशु, पक्षी और मानव के चित्र देख रहे हैं, जैसे कोई शिकार कर रहा है उसका चित्र, या फिर ए, कोई पक्षी है उसका चित्र यहाँ पर मिलता है। तो अनाज पर आश्रित रहने वाला एक परचिंग पक्षी के चित्र इन गुफाओं में नहीं मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर नहीं मिलते हैं, परचिंग पक्षी के चित्र नहीं मिलते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है। तो कभी एग्जाम में आए कि परचिंग पक्षी के चित्र मिलते हैं तो नहीं पाए जाते हैं, यहाँ पर लिखा है चित्र नहीं पाए जाते हैं। और जो परचिंग अनाज पर जीने वाला प्रमुख पक्षी था, तो अनाज खाने वाला, तो ये भी क्या है, इससे रिलेटेड नहीं है, मतलब ठीक है, इसके बारे में ही, पक्षी के बारे में है। बाकी आंसर हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं, मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहाँ मिले हैं वह स्थान कहाँ है। तो मध्य पाषाणिक पूछा है, पशुपालन भी पूछा है, तो आंसर हमारा यहाँ पर जो है आदमगढ़ जो है सही हो जाएगा। आदमगढ़ जो कि यूपी में है, आदमगढ़ यूपी में है। मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन का सबसे प्रमाण जो है आदम आदमगढ़ से प्राप्त हुआ है। मध्य प्रदेश में आदमगढ़ तथा राजस्थान के बागौर जिले से पशुपालन की उन्नत अवस्था मौजूद हुए। तो अगर राजस्थान में पशुपालन के साक्ष्य पूछे जाएं तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बागौर हो जाएगा। और अगर पूरे ओवरऑल में पूछा गया है कि मध्य पाषाणकालिक पशुपालन के प्रमाण कहाँ मिले हैं तो हमारा आंसर आदमगढ़। आगे देखते हैं, नवपाषाण काल से संबंधित कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो लोग पॉलिश पत्थरों का यूज़ करते थे, कांस्य की कुल्हाड़ी का प्रयोग करते थे। इस काल में सर्वप्रथम कृषि उत्पादन शुरू हुआ था। इस काल में कि मिट्टी के बर्तन बनाने और चाक का उपयोग शुरू हुआ था। तो सारा कुल्हाड़ी, कांस्य कुल्हाड़ी की उपयोग का शुरू करते हैं, ये वाला यहाँ पर सही नहीं है क्योंकि पालिशदार पत्थर के औजारों और हथियारों का प्रयोग होता था। नवपाषाण काल में महत्वपूर्ण कारणों से केंद्र में रहा। इसमें कृषि उत्पादन, मिट्टी के बर्तन बनाने हेतु चाक का उपयोग, पशुपालन, ये सारी चीज़ें सही हैं। बस यहाँ पर जो है बी ऑप्शन यहाँ पर सही नहीं है। आगे देखते हैं नवपाषाण काल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सबसे पहले है गुफकराल से कृषि के साक्ष्य मिलते हैं। गुफकराल से अर्थ यानी शिकारी की गुहा हुआ करती थी। तो यहाँ पर केवल और केवल जो है पहला ऑप्शन सही है, गुफकराल से कृषि के साक्ष्य मिलते हैं। तो यहाँ पर कृषि और पशुपालन दोनों से परिचित हुआ करते थे। नवपाषाणकालीन है गुफकराल। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक तरफ है पूरा स्थल और दूसरी जगह जो है जगह स्थापित। तो मेहरगढ़ तो ये बलूचिस्तान में है, बलूचिस्तान में है क्योंकि ये इंडिया में नहीं है तो बिहार हो नहीं सकता, कर्नाटक हो नहीं सकता, मेघालय भी नहीं हो सकता। और गारो पहाड़ियाँ हैं तो मेघालय हो जाएगा यहाँ पर। चेचर जो है, चेचर हमारा हो जाएगा बिहार। हुल्लूर जो है कर्नाटक। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? एक, दो, चार और तीन। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं, बिहार स्थित किस नवपाषाणिक स्थल में हड्डी के हथियार बड़ी संख्या में मिले हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? चिरांद हो जाएगा। चिरांद जो है बिहार में है। बिहार के सा, सारण जिले में स्थित चिरांद नामक जो है नवपाषाणिक स्थल है जहाँ पर हड्डी से बने हथियारों की बड़ी संख्या में प्राप्त हुए हैं। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाया मिल, मिलता है? तो बुर्ज होम हो जाएगा। बुर्ज होम, बुर्ज होम की कब्रों में मालिकों के साथ कुत्ते दफनाने का साक्ष्य मिला है। उत्तर पश्चिम में कश्मीर घाटी में नवपाषाणिक संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थल बुर्ज होम था, जिसका अर्थ है बुर्ज यानी वृक्षों का स्थान। पालतू कुत्तों के साथ उनके मालिकों के साथ दफनाने की प्रथा जो है भारत के अन्य किसी अन्य भाग भाग के नवपाषाण युगों में शायद नहीं देखी गई है। तो कुत्ते के साथ दफनाए गए बुर्ज होम जो कि हमको मिलता है कश्मीर घाटी में। सिर्फ ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, आ, यह बैलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। यहाँ के स्त्री पुरुषों ने इस क्षेत्र में सबसे पहले जौ, गेहूँ और तथा भेल बकरी पालन सीखा। कब्रों में मनुष्य के साथ बकरी को दफनाने से उसकी आस्था को बल मिलता है कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है। ये विवरण इस नवपाषाण काल का है। तो मेहरगढ़, मेहरगढ़, तो यहाँ पर क्या है? मेहरगढ़ है। कुत्ते का साक्ष्य हमको बुर्ज होम कश्मीर वाले में मिलते हैं। बकरी के साथ, मनुष्य के साथ बकरी का दफन जो है मेहरगढ़ से मिलता है। आगे देखते हैं, दाओजली हेडिंग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो यह ब्रह्मपुत्र की घाटी में स्थित है। इसमें कष्ठाश्म और के औजार और बर्तन मिलते हैं। इस यहाँ से मूसर और खलर जैसे उपकरण प्राप्त हुए हैं। तो तीनों चीज़ें सही हैं। दाओजली हेडिंग जो है ब्रह्मपुत्र, मतलब अगर हम नक्शा देखें तो ये वाला जो है पूरब की तरफ, पूरब की तरफ है। तो ए और एक दो तीन सारे के सारे सही हैं। तो असम वाला क्षेत्र जो है वो दाओजली हेडिंग जो है वहीं पर है। आगे है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। नवपाषाण युग में कुत्ते को सबसे पहले पालतू बनाया गया। महागड़ा और चौपन पोचमपल्ली से कृषि के साक्ष्य मिलते हैं। नवपाषाण काल के लोग कपड़े बुनने लगे थे। तो बिल्कुल सही है, कपड़े बुनने लग गए थे, काफ़ी अच्छी चीज़ें थी नवपाषाण काल में। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बाकी देखते हैं नवपाषाण को व्याख्या देख लेते हैं, उसके बाद हम अगले वीडियो में इसको कवर करेंगे। पाषाणकालीन लोगों ने संभवतः अपने घरों के आसपास चारा रखकर जंतुओं को पालतू बनाया। सबसे पहले इनके जो पालतू बना वो है कुत्ते को पालतू बनाने के बारे में साक्ष्य प्राप्त होते हैं। तत्पश्चात भेड़ बकरी को पालतू बनाया और फिर जो है नवपाषाणकालीन स्थल से कृषि पशुपालन के बारे में भी जानकारी मिलती है। भारत के पश्चिमोत्तर क्षेत्र आधुनिक कश्मीर, पूर्व तथा दक्षिण भारत के ऐसे महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जहां से कृषकों और पशुपालकों के साक्ष्य मिलते हैं। महागड़ा उत्तर प्रदेश के पोचमपल्ली तमिलनाडु ऐसे नवपाषाणकालीन स्थल थे जहां से कृषकों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नवपाषाण काल में कपास उगाए जाने के भी हमें साक्ष्य मिलते हैं, जिससे प्रतीत होता है कि लोग कपड़ा बुनने का कार्य भी किया करते थे। तो एक और दो तीन सारे सही है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।